स्वागत है आपका सौ दिन सौ पॉइंट की श्रृंखला में। आज है दसवां दिन और दसवें दिन पर बात करते हैं लीवर की, जो कि हमारे शरीर में महत्वपूर्ण कार्य करता है भोजन को पचाने में, रस बनाने में और शरीर को स्ट्रोंग और ताकतवर बनाने में। लीवर अगर कमजोर है तो पाचन एकदम कमजोर और शरीर हो जाएगा क्रश का है। तो लीवर के लिए आजकल तो बहुत ज्यादा जो है तकलीफें आ रही हैं, चाहे लीवर में सूजन हो और चाहे इसके संबंधित और अन्य समस्याएं हो। लीवर का पॉइंट है हमारे हाथ में, केवल दाहिने हाथ में, एक ही हाथ में जो है इसका पॉइंट है, दोनों में नहीं है। ये दाहिने हाथ में पॉइंट होगा जो आपकी हार्ट लाइन ये आ, है, इसके जस्ट नीचे ये जो लीवर का जैसा ही निशान जो बना हुआ है, यही लीवर का स्थान है। और इस स्थान पर अगर आप सुबह और शाम को दो-दो मिनट इसको प्रेशर करते हैं अंगूठे से, तो ये अन्य आपका जो भी ट्रीटमेंट चल रहा है, सब कुछ चल रहा है, लेकिन ये पॉइंट अगर आप दबाते रहें तो आपको अन्य लाभ भी बहुत सारे देखने को मिलेंगे, एक्टिवेशन बढ़ेगा और पाचन जो है वो स्ट्रांग होगा। नमस्कार, 100 दिन 100 पॉइंट की श्रृंखला में आपका स्वागत है और आज है दिन 11। ग्यारहवें दिन हम बात करते हैं कंधे की। कंधे का पॉइंट जो है, कंधे में कई बार पेन होता है, मोबाइल हम लोग लेटे लेटे अगर ले लेते हैं या हाथ को कोई झटके से ऊपर उठा दे तो हाथ की किन्हीं नस में कोई खिंचाव आ जाता है। कुछ नहीं समझ में आए तो हाथ की इस अंगुली से जो कनिष्ठा है उसके जस्ट नीचे, हार्ट लाइन के जस्ट ऊपर, ये इतनी जगह जो है, यहाँ पर अगर आपको दबाने से दर्द हो तो ये समझिए कि हाथ कंधे के किसी भी हिस्से में कोई पेन है तो ये पॉइंट जो है ये आप उसमें कारगर साबित हो सकता है। सुबह 2 से 3 मिनट, शाम को 2 से 3 मिनट इस पॉइंट को आप दबा के देखिए। इसको दबाने से 2-3 दिन में आपको हल्का रिलीफ होगा। और मैं ये मानता हूं 100 में से अगर 50 लोगों को अगर ये पॉइंट दबाए तो ठीक भी हो जाता है। बाकी अगर कोई सीवियर प्रॉब्लम है तो डॉक्टर से सलाह की जा सकती है, लेकिन ये डॉक्टर के इलाज के साथ साथ भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं और ये प्रयोग जो है, ये पॉइंट जो है आपके लिए रामबाण साबित हो सकता है। कंधे में अगर किसी भी प्रकार का यहां, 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 यहां किसी भी तरीके का यहां से दर्द है तो आप इस पॉइंट को दबा सकते हैं। साथ में ये जो अंगुली है इसको भी आप दबा सकते हैं, यहां भी आप पॉइंट इस तरीके से ऐसे काम में ले सकते हैं। गैस ब्लोटिंग के लिए सेंटर का हिस्सा, जी स्वागत है आपका 100 दिन 100 पॉइंट की श्रृंखला में। आज है 12वां दिन और ये जो हमारा पॉइंट है ये गैस के लिए है। इस पॉइंट में अगर डाउन है, नीचे दबा हुआ है तो मान के चलिए पाचन गड़बड़ है और गैस बहुत बनती है। इस पॉइंट को रोज 2 से 3 मिनट सुबह शाम, रोज 2 से 3 मिनट सुबह शाम दोनों हाथों को अगर इस तरीके से दबाया जाए, इस तरीके से घुमाया जाए तो आपको डकारें भी आएंगी और यहाँ की घुटन आपको एकदम से हल्की हुई महसूस होंगी। ये रोज का आपको अभ्यास करना चाहिए। इसके साथ अन्य क्रियाएं भी करनी। अगर गैस रहती है, गर्म पानी का सेवन करें, भोजन के बाद वज्रासन में बैठे, ये कुछ चीजें और आपको करनी पड़ेंगी। और ये अगर क्रिया रोज करते हैं तो आपको इसका लाभ, इस पॉइंट का लाभ हर दम मिलेगा और आपको हल्कापन महसूस होगा।